Emotions and brain. जब हमने Emotions के एक्सप्रेशंस को देखा था तो मैंने ब्रेन का डायग्राम दिखाया था कि फिजियोलॉजिकल अराउज़ल क्या होता है। देखें, हम सेंसेशन के बग़ैर कोई भी काम इंसान रिस्पॉन्ड नहीं कर सकता, ना समझ सकता है। तो लेकिन कुछ अराउज़ल या सेंसेशन अंदर से आती है, मसलन आपके पेट में दर्द हो रहा है, आपके पाँव के अकड़ गया है, या आपको किसी जगह रिलैक्सेशन महसूस हो रही है, तो आप अपनी बॉडी के क्यूज़ भी लेते हैं और बाहर से भी लेते हैं। Emotions के पीछे कुछ फिजियोलॉजिकल अराउज़ल होता है। अराउज़ल का मतलब होता है कि कुछ लहरें ब्रेन के अंदर चलती हैं, इलेक्ट्रिकल सिग्नल्स, जो कुछ एरियाज़ को एक्टिवेट करती हैं और वो एरिया मुख्तलिफ रिस्पॉन्स को ट्रिगर करते हैं, और वही जो Emotions हमने डिस्कस किए उनकी बेस ब्रेन में है। अब सेंसेशन से भी हो सकता है कि आवाज़ आई तो डर लगा, कोई आवाज़ आई तो खुशी महसूस हुई, कोई खुशबू सूंघी तो खुश हो गए, मोहब्बत का जज्बा महसूस किया, ये भी हैं। कोई शक्ल देख के बहुत अच्छा लगा, कोई शक्ल देख के गुस्सा आया या डर लगा, बाहर से भी है लेकिन अंदर से भी है। तो ब्रेन के एरियाज इस तरह कनेक्टेड होते हैं कि वो अंदर और बाहर दोनों चीज़ों के जवाब में जज्बात को महसूस कर रहा होता है। जज्बात महसूस जब ब्रेन एक्टिवेट होता है तभी होते हैं, लेकिन महसूस कराने से पहले ब्रेन एक्टिवेट कैसे होता है? तो जैसे मैंने कहा वो सोच से भी हो सकता है, वो बाहर से आने वाली किसी इंफॉर्मेशन से भी हो सकता है, किसी याद से भी हो सकता है। इसमें जो पूरा सिस्टम है जिसे लिम्पिंग सिस्टम कहा जाता है, इसके जो पार्ट्स हैं वो मैंने यहाँ पे आपको दिखा रही हूँ। लिम्पिंग मिड ब्रेन एरिया जो है उसके अंदर काफ़ी क्रिटिकल रोल होता है ऑटोनॉमिक फंक्शन का। ऑटोनॉमिक फंक्शन ये होता है कि किसी चीज़ के बारे में सोचने की ज़रूरत ना पड़े और बॉडी खुद ब खुद उस पर रिस्पॉन्स दे। जैसे गर्म चीज़ आपके हाथ को लगती है तो आपका हाथ खुद ब खुद हटता है, उसमें कोई सोच के प्लानिंग करके मीटिंग करके नहीं फैसला होता। तो ऑटोनॉमिक इम्प्रूवल, आप गिरते हैं आपकी बॉडी खुद ही संभलने की कोशिश करती है। ऑटोनॉमिक फंक्शन इसी तरह और जगहों पे काम करता है, नींद आना या कुछ और। यही जो ब्रेन का एरिया है वो बिहेवियर को मोटिवेट करता है, जो मोटिवेटेड बिहेवियर है, जैसे मैंने खाना खाना है कि नहीं, मैंने ये पढ़ना है कि नहीं, मैं क्या चीज़ करना चाहता हूँ, किसकी तरफ जाना चाहता हूँ, किस चीज़ से नहीं इंटरेक्शन करना चाहता। तो ये सब जो है बिहेवियरल रिस्पॉन्सेज और उसके पीछे जो मोटिवेशन है, ख़ास तौर पे टुवर्ड्स the threatening stimuli, जिसका मतलब है कि ये जो मिड ब्रेन का एरिया आप देख रहे हैं लिम्पिंग के अंदर, ये खौफ के लिए थ्रेट को महसूस करके उसके हिसाब से प्रोसेसिंग करता है और उसको रिएक्ट करता है बिहेवियरली।
सिंगुलेट कॉर्टेक्स जो है, ये सबसे ऊपर आपको एक लाइन नज़र आ रही होगी, ये बीच का जो पर्पल एरिया की तरफ आ रही है, ये भी इमोशन फॉर्मेशन में इन्वॉल्व है, यानी इमोशन की जो शक्ल बनती है, और ये प्रोसेस करता है लर्निंग और मेमोरी को भी। तो पढ़ी हुई चीज़, सीखी हुई चीज़ और जहन में महफूज जो चीज़ें हैं वो Emotions के साथ कनेक्ट करती हैं इस एरिया में। और एमिगडाला जो है ये एक न्यूक्लियर कॉम्प्लेक्स है, पूरा मैस है, हमने पहले भी बात की थी, ये फियर और इमोशन का सेंटर है। तो ये पता चला कि हम इसको हमेशा गुस्से का या खौफ का सेंटर समझते थे, लेकिन एक्चुअली नई रिसर्च ये बताती है कि एमिगडाला जो है वो प्लेजर का सेंटर भी है, खुशी का भी एहसास उसके अंदर फिरता है। और वो इस तरह होता है कि एमिगडाला एक्टिवेट होता है कुछ चीज़ों से। उनमें दो चीज़ें जो प्लेजर देने वाली हैं, मसलन मैं बताऊं, किसी के हंसने की आवाज़, ख़ासतौर पे छोटे बेबी के हंसने की आवाज़। तो जब उन्होंने बेबी के हंसने की आवाज़ सुनाई तो एमिगडाला जो आपको एक ब्लू सा वो नज़र आ रहा है इसके अंदर राउंड स्ट्रक्चर, उसके अंदर इलेक्ट्रिकल एक्टिवेशन हो रही थी, जिसका मतलब है खिलखिलाने की, बेबी की आवाज़ से, खुशी की चीज़ से, प्लेजर की चीज़ से भी वो एक्टिवेट होता है। इसी तरह म्यूज़िक, बहुत अच्छा म्यूज़िक जो वो भी एमिगडाला के अंदर एक्टिवेशन शो करता है जब वो स्कैन कर रहे होते हैं। उसके अलावा एमिगडाला जो है वो भूख लगना, खाना खाना और पेट भर जाना, खाना छोड़ देना, इन चीज़ों को यानी होम्योस्टेसिस को देखता है। गर्मी लग रही हो तो ठंड की तरफ जाना और सर्दी लग रही हो तो गर्मी की तरफ आना, ये बॉडी के बैलेंस का काम है, ये भी एमिगडाला से रिलेटेड है। भूख, पेट भरना, नींद का आना, ये सब जो हैं वो इस एरिया से रिलेटेड है। और थर्मो रेगुलेशन, जैसे मैंने कहा, गर्मी और ठंड का एहसास। आखिरी बात जो मैं बताना चाहूँगी कि हमें कैसे पता चला कि ब्रेन में एंगर कहाँ है, फियर के भी हमने बात की। बिल्ली पे तजर्बे इन्होंने किए। आपको लेफ़्ट को जो ब्रेन नज़र आ रहा है उसमें एक ए लाइन है और एक बी लाइन है, यानी ब्रेन को डिवाइड किया जाता है और उसके अंदर एक हल्की सी इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन, बहुत हल्की, इतनी हल्की जैसे कभी आप बैटरी जो छोटी होती है उसको ज़बान लगाएं तो आपको हल्का सा करंट महसूस होता है, उस एरिया को छेड़ा गया उस इलेक्ट्रिकल करंट से। ये जो एक ही लाइन है, अगर आप इसको पढ़ेंगे तो आपको पता चलेगा कि जब बी की लाइन के अंदर इलेक्ट्रिकल स्टिमुलेशन की गई तब कुछ नहीं हुआ, लेकिन एक ही लाइन में एक एंगर जो है वो बिल्ली की शक्ल वो बन गई जैसा गुस्से में बनती है। उसने खून किया और उसने शक्ल बनाई, उसकी आंखें फट गई। तो ये जो है एक्सपेरिमेंट, ये बार्ड का बड़ा पुराना एक्सपेरिमेंट है और वो इस मफरूज़े पे चल रहा था कि देर इज़ अ सेंटर जिसके अंदर जब एक्टिवेशन होती है तो इंसान गुस्सा महसूस करता है, और वो एक्टिवेशन जैसे मैंने कहा बाहर से भी आ सकती है, आपकी सोच से भी आ सकती है। और कई दफ़ा हमें दर्द हो रहा हो तब भी हमें गुस्सा आ जाता है या हम चिढ़ जाते हैं और हम थोड़ी बात करना चाहते हैं। तो ये ब्रेन इंसान पे तो ये किया नहीं जा सकता कि उसके ब्रेन को हम इस तरह करें, तो ये कैट पे किया गया।
तो इसको इसीलिए वो ना फेक एंगर या फॉल्स एंगर या फॉल्स रेज कह रहे हैं, क्योंकि ये उसको वाकई गुस्से वाली बात कोई नहीं थी, लेकिन आपने ब्रेन के अंदर जाके छेड़ा तो हुई। इसी तरह रैट्स पे हुई भी है कि ब्रेन के किस एरिया में प्लेजर होता है, जब वो उस एरिया को छेड़ते थे तो वो आ, उसी तरह की खुशी जो है वो शो करते थे जिस तरह उनको पानी या खाना मिलने से होती है। तो these are how emotions have been studied in the brain.